Happy birthday to you.
नमस्कार, श्री कृष्णा श्री राधे। बहुत स्वागत है आप सबका, देख रहे हैं ज्योतिष दिशा सत्य की राह। और आज जिनका Happy Birthday है दिनांक 9 जून को, उन सबको हमारी तरफ से बहुत सारी शुभकामनाएं, बधाइयां। Wish you very happy birthday. ईश्वर आपको हमेशा स्वस्थ रखे, प्रसन्न रखे, मजबूत रखे, इरादों से आप मजबूत रहें और खूब आगे बढ़ें, खूब तरक्की करें, देश का नाम रोशन करें, माता-पिता का नाम रोशन करें, वृद्धों की सेवा करें, भारत माता की जय बोलें हर कदम पर, राष्ट्रभक्त बने, देशभक्त बने, मातृभक्त बने। तो हे मेरे भक्तों, आप सबके आज जन्म दिवस पर आपका ये एस्ट्रो फ्रेंड कुछ खास परोसेगा। आज कुछ खास लेकर आया है आपके लिए। जैसे आप कैसे होंगे पढ़ने में, व्यापार कर रहे हैं तो आपका व्यापार कैसा चलेगा, अच्छा बुरा कैसा। अगर मान लीजिए प्राइवेट नौकरी कर रहे हैं तो कहीं ऐसा तो नहीं कि नौकरी बीच में छूट जाएगी, और छूटेगी तो घर पे कितने दिन बैठने पड़ेंगे, ये भी तो जानना है, तो बताएंगे हम। सरकारी कर रहे हैं, बहुत दिनों से आपका प्रमोशन नहीं हुआ है, तो वो भी आपके एस्ट्रो फ्रेंड बता देंगे कि कौन से ग्रहों की बदौलत प्रमोशन के योग बनेंगे और कब तक बनेंगे। ट्रांसफर को लेकर के अगर उहापोह था तो वो भी सुन लीजिएगा। मान लीजिए शादी हुई हो अभी, बीवी के साथ कैसी बनेगी, कहीं ऐसा तो नहीं कि रूठ के मायके, या कहीं ऐसा तो नहीं कि पति महाराज कहीं कुछ और। तो ये सारी जानकारियां, और हाँ बीमारी वो भी जान लीजिएगा। जितनी जानकारियां आप सोच रहे होंगे अपने मन में आने वाले कल को लेकर, हम पूरे 365 को समराइज कर देंगे, निचोड़ निकालेंगे और आपको बता देंगे कि 9 जून 2018 से 8 जून 2019 तक आपका पूरा वर्ष कैसा जाएगा। तो चलिए सबसे पहले बता देते हैं शिक्षा के मामले में कि आप किस प्रकार की शिक्षा ग्रहण करेंगे, कौन सी शिक्षा आपके लिए उन्नति देगी, किस तरह से आपको उन्नति मिलेगी। आइए बताते हैं। अगर आप विज्ञान या कॉमर्स छात्र हैं तो आपके लिए यह वर्ष बहुत शुभ रहेगा। बाकी अन्य क्षेत्र वाले बच्चों के लिए थोड़ा सा मेहनत ज़्यादा करना पड़ेगा। मेडिकल का क्षेत्र जिसका है, जिस बच्चे का, वो तो बहुत अच्छा कर लेगा, और कुछ धन को लेकर के आपकी शिक्षा रुकती दिखाई दे रही है। सितंबर से नवंबर के बीच में स्वास्थ्य में कुछ गिरावट आएगी और स्वास्थ्य के कारण भी आपकी शिक्षा प्रभावित हो सकती है। व्यापार, व्यापार की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी। व्यापार में दिन दूनी रात चौगुनी उन्नति करेंगे। लगातार एक ऊंचाई को आप छूते रहेंगे। धन का मामला बहुत उन्नति देगा। पैसा, पावर, प्रसिद्धि सब कुछ आपके साथ जुड़ेगा। व्यापार अच्छा करेंगे। शिक्षा क्षेत्र से जुड़े लोगों के लिए तो ज़्यादा अनुकूल समय रहेगा। खासतौर पे अगस्त से लेकर के और फरवरी तक का समय उत्तम जाएगा। बीच में सितंबर में थोड़ा सा डामाडोल होगा शनि के मार्गी होने के समय में, बाकी तो स्थितियां आप अच्छी संभाल लेंगे। और जब मेष का मंगल आएगा तो अद्भुत रहेगा। तो फरवरी तक का समय समझ के चलिए कि आपका बम बम है। प्राइवेट सेक्टर की नौकरी, प्राइवेट सेक्टर में बहुत अच्छा समय नहीं रहेगा अगस्त। करीब 12 अगस्त से लेकर के और 18-20 के बीच में नौकरी के छूटने के आसार बनेंगे। अगर संभाल लिया तो नवंबर में आइए, बस उसके बाद वर्ष चला जाएगा आपका। मान लीजिए कि आज ही छूटी हो नौकरी आपकी, तो कल आपको नौकरी मिल जाएगी, मतलब खाली आपको ज़्यादा दिन नहीं बैठना पड़ेगा अगर आप प्राइवेट सेक्टर में हैं। सरकारी नौकरी, सरकारी नौकरी वालों का सितंबर में ट्रांसफ़र होना तय है। प्रमोशन लेकिन होगा आपका दिसंबर जनवरी में जाके। अगस्त महीने में कुछ अधिकारियों के साथ मनमुटाव, बातचीत, स्थिति अच्छी नहीं दिखाई दे रही है। थोड़ा बड़बोलेपन से अपने आप को बचाइएगा और जितना हो सके सात्विक रह करके शिव उपासना करते रहिएगा। दाम्पत्य जीवन, मैरिड लाइफ में सितंबर का महीना आपके लिए घातक रहेगा। अगर आप 9 जून को पैदा हुए हैं और आप शादीशुदा जीवन को लेकर के अटेंटिव थे तो हम बता देते हैं सितंबर का महीना घातक रहेगा। फरवरी में भी पत्नी के साथ मनमुटाव हो सकता है, लेकिन अंत आते आते स्थितियां सामान्य हो जाएंगी। प्रेमी जीवन, प्रेम संबंधों को आप विवाह में कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर आप 9 जून को पैदा हुई हैं तो लड़के वाले मान जाएंगे, अगर हुए हैं तो लड़की वाले थोड़ी मशक्कत के बाद फिर मानेंगे।
अज्ञात आशंकाओं से अपने दाम्पत्य, अपने प्रेम जीवन को आप संभालिएगा, डाउट्स मत करिएगा। बीमारी में न्यूरो प्रॉब्लम आपको परेशान कर सकती है। कुछ फाइलेरिया, पाँव, फील पाँव आदि जैसी बीमारियां भी आपको परेशान करेंगी। जो लंबे समय तक चलने वाली बीमारियां हैं उनसे आपको दो दो हाथ करना पड़ेगा, जूझना पड़ेगा। उपाय आपको क्या करना चाहिए? तीन बच्चों को पेट भर खाना खिलाकर और तीन नीम का पौधा किसी दुर्गा मंदिर में लगा दीजिएगा। बस इतना सा ध्यान देना है। और फिर इस प्रयोग को आप पूरे वर्ष कभी भी कर सकते हैं, पूरे साल। अगर आज शादी की सालगिरह आपकी है तो किन्हीं तीन विधवा महिला को कुछ वस्त्र और धार्मिक पुस्तक उपहार स्वरूप प्रदान कर दीजिएगा। एक बार फिर से बहुत शुभकामनाएं देते हैं अगर आप 9 जून को पैदा हुए हैं। मजबूत रहिएगा, इरादों को पकड़ने के लिए दौड़ लगानी पड़ती है। इस वीडियो को आप जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ जिनका आज जन्मदिन है या मैरिज एनिवर्सरी है, आप साझा कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप में डाल सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक सटीक जानकारी उपहार स्वरूप प्रदान कर सकते हैं। फिलहाल के लिए हमें अनुमति दीजिएगा। 15 तारीख से गाज़ियाबाद में मिलने के लिए आप हमें संपर्क कर सकते हैं। हम गाज़ियाबाद में रहेंगे, दिल्ली एनसीआर वाले, और इस बीच अहमदाबाद, नागपुर, रायपुर आदि के अपॉइंटमेंट चल ही रहे हैं। Have a nice day, take care, Shri Radhe. के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिए।